नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Tilak AutoHub पे। तो आज आप मेरे पीछे देख पा रहे ये है Honda SP 160, जो कि काफ़ी पॉपुलर बाइक है होंडा की। इस बाइक में आपको क्या-क्या फीचर्स मिल जाते हैं, Mileage कितना देती है, Top Speed कितने तक जाती है, स्पेसिफिकेशन क्या है और इसकी नई डिटेल में On Road कीमत क्या पड़ने वाली है, कितने कलर ऑप्शन के साथ आती है, कितने वेरिएंट इसमें आपको मिलते हैं, ये सारी जानकारी मैं आपको आज के इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो Tilak AutoHub चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।
तो चलिएगा इस वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले शुरुआत करते हैं इसके फ्यूल टैंक से। तो काउल पे यहाँ पे आप देख सकते हो होंडा की आपको थ्री डी में बैजिंग देखने को मिल जाती है क्रोम के फिनिश के साथ। ग्लॉसी रेड कलर यहाँ पे आप देख सकते हो और ऊपर साइड में आपको ड्यूअल टोन कलर के ग्राफिक्स दिए गए व्हाइट और ब्लैक कलर के। फुल फाइबर बॉडी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। ऊपर साइड से यहाँ पे आप देख सकते हो ड्यूअल टोन कलर दिया गया है। सेंटर में आपको ग्रे कलर दिया गया और दोनों साइड में आपको रेड कलर मिल जाता है। 12 लीटर की आपको कैपेसिटी मिल जाती है, जैसा कि बिल्कुल लेटेस्ट वाला मॉडल है तो आप ई ट्वेंटी की स्टिकर वर्क देख सकते हो। फ्यूल टैंक कैप यहाँ पे आप देख सकते हो। क्लच आपको काफ़ी लाइट देखने को मिल जाता है और कुछ इस तरह के आपको प्लास्टिक के वारंट दिए गए। पासिंग की स्विच यहाँ पे आप देख सकते हो, अपर डिपर का स्विच यहाँ पे आपको दिया गया है। इसके साथ साथ दोस्तों नीचे साइड में यहाँ पे आपको टर्न इंडिकेटर की स्विच मिल जाती है और उसके नीचे आपको हॉर्न का स्विच दिया गया है। सिंपल हैंडल बार के साथ ये बाइक आती है। दूसरी ओर यहाँ पे आप देख सकते हो रेड कलर का आपको इंजन किल स्विच मिलता है। मेन हेडलाइट की यहाँ पे आप स्विच देख सकते हो और उसके नीचे आपको सेल्फ स्टार्ट की स्विच दी गई है। नेक्स्ट अगर बात करें इसके सीट कंफर्ट की, तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो सिंगल सीट के साथ ये बाइक आती है। कुशन काफ़ी बढ़िया मिल जाता है पिलियन और राइडर दोनों के लिए। पीछे वाला सीट आपको थोड़ा सा ऊंचा मिल जाता है राइडर के मुकाबले। 796 mm की आपको हाइट दी गई है। बाकी यहाँ पे आप इसका ग्रैब हैंडल देख सकते हो, मेट फिनिश के साथ आपको दिया गया सिंगल पीस का। और काउल पे यहाँ पे आप देख सकते हो 160 की आपको स्टिकर वर्क मिल जाती है व्हाइट कलर के साथ। और नीचे साइड में भी यहाँ पे आपको ड्यूअल टोन कलर के ग्राफिक्स दिए गए। यहाँ पे आप इसका लॉकर भी देख सकते हो, सीट लॉकर दिया गया है। और दोस्तों लेडी पिलियन सेफ्टी के लिए यहाँ पे आपको साड़ी गार्ड लगाने का जगह दिया गया जो कि अभी इंस्टॉल नहीं किया गया। फाइबर की यहाँ पे आपको चैन सेट की कवरिंग मिल जाती है। इसके साथ साथ यहाँ पे आप देख सकते हो बॉक्स वाले यहाँ पे आपको स्विंग आर्म दिए गए, जिसके ऊपर कुछ इन्फॉर्मेशन दिए गए, जैसे कि इसके फ्रंट और रियर वाले टायर में कितना एयर प्रेशर रखना है। इसके साथ साथ यहाँ पे आप देख सकते हो पिलियन का आपको एडजस्टेबल फुट रेस्ट दिया गया है। सबसे अच्छी बात दोस्तों इसके रेयर में आपको मिलता है 130 70 17 ट्यूबलेस टायर, 17 इंचेस का यहाँ पे आपको एलॉय दिया गया है। टीवीएस कंपनी की यहाँ पे आपको टायर देखने को मिल जाती है और कुछ इस तरह के यहाँ पे आपको पैटर्न दिया गया। अगर आप अपाचे 162 भी लेने जाते हो तो दोस्तों उसके रेयर में आपको 120 mm का ही टायर मिलता है। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हो राइडर का आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट दिया गया है। 5 स्पीड गियर बॉक्स के साथ ये बाइक आती है। साइड स्टैंड कटअप जैसे आपको फीचर्स मिल जाते हैं। यहाँ पे आप इसका सेंटर स्टैंड देख सकते हो। और दोस्तों इंजन कॉल आपको मेटल बॉडी का मिलता है, जबकि बहुत सारे बाइकों में ये आपको फाइबर बॉडी का दिया गया है।
इंजन पे यहाँ पे आप देख सकते हो होंडा की आपको ब्रांडिंग मिल जाती है। तो चलिए नेक्स्ट अब चलते हैं इसके फ्रंट की ओर। तो दोस्तों यहाँ से आप इस बाइक का पूरा फ्रंट का व्यू चेकआउट कर सकते हो। दो वेरिएंट और छः कलर ऑप्शन के साथ ये बाइक आती है। अभी जो आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो ये इसका top end variant dual disc. Height आपको ग्यारह सौ तेरह एम एम की मिल जाती है, कर्व वेट एक सौ इकतालीस एम एम का दिया गया है और व्हील बेस आपको तेरह सौ सैंतालीस एम एम के दिए गए। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हो ग्लॉसी ब्लैक कलर का आपको वाइजर दिया गया है, जिसके ऊपर यहाँ पे आपको होंडा की स्टिकर वर्क देखने को मिल जाती है और वाइजर के दोनों साइड में यहाँ पे आप देख सकते हो ग्लॉसी रेड फिनिश देखने को मिल जाता है। सबसे अच्छी बात दोस्तों इस बाइक में आपको मिलता है फुल्ली फ्लेक्सिबल वाले टर्न इंडिकेटर। यहाँ पे आप देख सकते हो आप इसे कितना भी मोड़ दोगे ये टूटेगी बिल्कुल भी नहीं। और दोस्तों एस पी वन ट्वेंटी फाइव वाले यहाँ पे आपको मेन हेडलाइट के सेटअप दिए गए हैं। नंबर प्लेट लगाने की यहाँ पे आप जगह देख सकते हो, स्प्लिट एलईडी हेडलैम्प सेटअप यहाँ पे आपको मिलता है, जिसके ऊपर में आपको लो बीम और नीचे में यहाँ पे आपको हाई बीम देखने को मिल जाता है। सेंटर में यहाँ पे आप देख सकते हो एलईडी की आपको ब्रांडिंग भी दी गई है। इसके साथ साथ दोस्तों फ्रंट वाला मडगार्ड यहाँ पे आप देख सकते हो, जिसकी बिल्ड क्वालिटी आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। ये आपको काफ़ी वाइड दिया गया है। फ्रंट वाले सस्पेंशन की बात की जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हो टेलीस्कोपिक वाले आपको सस्पेंशन दिए गए हैं, जिसके दोनों और कंपनी ने यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर प्रोवाइड करा है। एबीएस की यहाँ पे आप स्टिकर वर्क देख सकते हो। बाकी सेफ्टी में यहाँ पे आपको दो सौ छिहत्तर एम एम डायमीटर के आपको डिस्क ब्रेक दिए गए हैं। सिंगल चैनल एबीएस के साथ ये बाइक आती है। निसिम का यहाँ पे आप कैलिपर देख सकते हो, ब्लैक कलर का आपको दिया गया है। टायर की प्रोफाइल की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे आप देख सकते हो अस्सी सौ सत्रह के आपको ट्यूबलेस टायर दिए गए। सत्रह इंचेस का यहाँ पे आपको ब्लैक कलर का एलॉय देखने को मिल जाता है और कंपनी ने इस बाइक के फ्रंट में भी टीवीएस कंपनी का ही टायर प्रोवाइड कराया है। बाकी यहाँ से आप इस बाइक का पूरा रेयर प्रोफाइल चेकआउट कर सकते हो। एच शेप के यहाँ पे आपको एलईडी वाले टेल लाइट मिल जाते हैं। इसके साथ साथ यहाँ पे आप देख सकते हो होंडा की आपको स्टिकर वर्क दी गई है। फुल्ली फ्लेक्सिबल यहाँ पे आपको बल्ब वाले टर्न इंडिकेटर कंपनी ने प्रोवाइड करा है। इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो रिफ्लेक्टर आपको दिया गया है, नंबर प्लेट लगाने की यहाँ पे आपको जगह देखने को मिल जाती है। बाकी यहाँ पे आप इसका रेयर वाला मडगार्ड की बिल्ड क्वालिटी को चेकआउट कर सकते हो, ये आपको थोड़ा सा फ्लेक्सिबल देखने को मिल जाता है। बाय the way अगर आपके बाइक को पीछे से कोई थोड़ा बहुत हिट भी करता है तो कुछ होने वाला नहीं है। इसके साथ साथ अगर इसके रेयर वाले डिस्क की बात की जाए तो यहाँ पे आपको 220 mm डायमीटर के आपको डिस्क ब्रेक दिए गए। निसिम का यहाँ पे आप ब्लैक कलर का कैलिपर देख सकते हो और बॉक्स वाले यहाँ पे आपको स्विंग आर्म देखने को मिल जाते हैं। नेक्स्ट अगर बात की जाए इसके रेयर वाले सस्पेंशन की, तो इसके रेयर में कंपनी ने आपको मोनोशॉक टाइप के एडजस्टेबल वाले सस्पेंशन प्रोवाइड कराए, जिसे कि आप अपने वेट और डिमांड के हिसाब से भी एडजस्ट कर सकते हो।
और दोस्तों इस साइड से भी सीट काउल पे आप देख सकते हो 160 की आपको स्टिकर वर्क मिल जाती है व्हाइट कलर के साथ में। बाकी यहाँ पे आप इसका एग्जॉस्ट देख सकते हो जिसके ऊपर आपको मेटल का मफलर गार्ड दिया गया है क्रोम के फिनिश के साथ। इस बाइक में आपको काफ़ी बड़ा एग्जॉस्ट देखने को मिल जाता है जो कि इस बाइक के लुक को काफ़ी प्रीमियम बना रहा है। पिलियन का एडजस्टेबल फुटरेस्ट यहाँ पे आप देख सकते हो, राइडर का आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट दिया गया है। इसके साथ साथ साइड वाले पैनल पे आपको थ्री में एसपी लिखा मिल जाता है क्रोम के फिनिश के साथ। ग्लॉसी ग्रे कलर फिनिश यहाँ पे आप देख सकते हो। सबसे अच्छी बात दोस्तों इस बाइक में आपको किक लीवर दिया गया है जो कि अब बहुत कम ही बाइकों में दिया जाता है। ब्लैक कलर का यहाँ पे आप ब्रेक पैड देख सकते हो। इंजन पे यहाँ पे आप देख सकते हो होंडा की आपको ब्रांडिंग दी गई है, स्पार्क प्लग यहाँ पे आपको दिया गया है। इसके साथ साथ दोस्तों इंजन ऑयल कैप आप देख सकते हो। कैटलिटिक कन्वर्टर आपको देखने को मिल जाता है। एक सौ सतहत्तर एम एम के आपको ग्राउंड क्लियरेंस दिए गए हैं। तो चलिए फाइनली अब बात करें इसके इंजन और पावर की। तो इस बाइक में आपको मिलता है एक सौ बासठ सीसी का air cool four stroke two valve B S six F I engine. ये इंजन मैक्सिमम पावर जनरेट करता है तेरह दशमलव चार छः पी एस का पचहत्तर सौ आर पी एम पे और मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करता है चौदह दशमलव पाँच आठ एन एम का पचपन सौ आर पी एम पे। Top speed आपको 118 किलोमीटर पर आवर के आसपास का मिल जाता है। और अगर इसकी Mileage की बात की जाए तो 45 से 50 के एम पी एल के आसपास की ये बाइक आसानी से आपको Mileage निकाल करके दे देती है। नेक्स्ट अगर बात करें इसके कंसोल की दोस्तों, तो यहाँ पे आप देख सकते हो फुल्ली डिजिटल वाले आपको मीटर कंसोल दिए गए। अब इसमें कनेक्शन नहीं किया गया, फिर भी दोस्तों आपको मैं बता देता हूँ कि इसमें आपको क्या-क्या फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। सबसे पहले ऊपर साइड में यहाँ पे आप देख सकते हो टर्न इंडिकेटर की आपको वार्निंग लाइट दी गई है, गियर न्यूट्रल की आपको वार्निंग मिल जाती है, मेन हेडलाइट की आपको वार्निंग मिल जाती है, चेक इंजन की लाइट, एबीएस की लाइट और साइड में आपको टर्न इंडिकेटर की वार्निंग लाइट मिल जाती है और साइड स्टैंड की आपको वार्निंग लाइट दी गई है। इसके साथ साथ आपको डिजिटली शो हो जाता है, आरपीएम मीटर मिल जाती है, गियर पोजीशन इंडिकेटर भी इस बाइक में आपको दिया गया है। इसके साथ साथ दोस्तों फ्यूल गेज आपको मिल जाती है, ओडोमीटर मिलता है, ट्रिप ए ट्रिप भी आप देख सकते हो, वोल्टेज मीटर भी आपको इस बाइक में मिल जाता है, सर्विस ड्यू रिमाइंडर आपको देखने को मिल जाती है, स्पीडोमीटर भी दिया गया है, घड़ी आपको मिल जाती है, रियल टाइम Mileage इंडिकेटर भी आपको इस बाइक में देखने को मिल जाती है। तो चलिए गाइस फाइनली अब बात करें इसकी प्राइसिंग की। तो जैसा कि ये ड्यूअल डिस्क टॉप वेरिएंट है, तो अभी जो इसकी एक शोरूम कीमत निकल के आ रही है वो है एक लाख तेईस हज़ार तीन सौ पचास रुपीज़ और ऑन रोड कीमत है एक लाख अड़तालीस हज़ार तीन सौ पचहत्तर रुपीज़। ये ऑन रोड कीमत की जानकारी मैंने आपको दी है Krishna motor Akharaghat road Muzaffarpur स्थित शोरूम में। यहाँ पे आप विजिट कर सकते हो, होंडा के किसी बाइक या स्कूटी का आप टेस्ट ड्राइव ले सकते हो। अगर आप भी अपने सिटी के On Road price जानना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में अपने सिटी का नाम लिख करके भेज सकते हो। Thank you दोस्तों वीडियो को लास्ट तक बने रहने के लिए। वीडियो पसंद आई हो, हमारी मेहनत पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा और Tilak AutoHub चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।